गुड़ मॉनिंग दोस्तों गुर्खुल पॉइंट में मैं दिपक कुमार आपका स्वागत करता हूँ कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छे होंगे तो आज दोस्तों मैं गुर्खुल पॉइंट में बहुत सारे बच्चों ने मुझे वार्टसब पे और कमेंट बॉक्स के यूटूब चैनल के भी कमेंट बॉक्स में कहा है कि सर हिंदी साहित और भाशा विकास से संबंधित टॉपिक से वीडियो लेके आईए वहां से प्रशन बहुत बनते हैं ये सही बात भी है तो आज मैं हिंदी साहित भाशा विकास से संबंधित जो टॉपिक लेके आया हूँ उसके बारे में कुछ पहले बता दूँ कि हिंदी साहित भाशा विकास का चैप्टर थोड़ा लंबा है इसके कम चार से पांच भाग आएंगे और मैं चाहता हूँ वो चार से पांच भाग आप कम्पलीट देख लेंगे तो हिंदी साहित से कभी भी कोई भी कोश्चन आएगा तो आपका गलत नहीं होगा ये मेरी गारेंटी है ठीक है तो दोस्तों आप सुरू से लाश्ट तक वीडियो में बने रहेंगे बहुत ही इ हो सकता है तो चलिए सुरू करते हैं आए दोस्तों आज हम जानेंगे भासा के विषय में ठीक है यानि पहले हिंदी साहित का जो भासा विकास है उसकी बारे में जान लेते हैं मैंने डाइग्राम इसलिए बना दिया है ताकि अगर आप नोर्स बनाते होंगे तो आपको बह भासा क्या होता है कि दो लोगों के बीच में कम्यूनिकेशन होता है संप्रेसर का माध्यम होता है अर्थात जब हम अपने किसी बात को या किसी भाव को यानि अपने भावों को या विचारों को एक दूसरे से आदान परदान करते हैं यानि कोई बात हम कह रहे हैं अगला स तो यह अगर ये ब्यक्तिय से कुछ किह रहा है और या ब्यर्थी सुनकर इस ब्यक्ति को जवाब दे रहा है तो यह पर्क Ins sur that एक यर फेली से बात करने का आपने भाँ को चारों को ब्यक्त करने का जो मात्यम होता है वो भासा होता है ठीक है दोस्तों चेले तो देखते हैं पहले आपको यह समझ में आ गया कि भासा की परिभासा क्या होती है तो यह तो ती भासा की परिभासा इसके कुछ साब्दिक अर्थ होते हैं भासा के शाब्दिक अर्थ को समय में जि भाश्धात्स से बना है भास्धात्स में और प्रत्य लगा है तो भास्व हो गया है और यह भास्व का अर्थ होता है वाणी को ब्यक्त करना ठीक है अपनी बात को ब्यक्त करने की पकिलिया क्या कहलाती है भासा कहलाती है तो भासा जो सब्द है यह स्वांस्क्रित भासा के भास धात में और प्रत्य लगाने के बाद बना है तो भासा बना है और वो भासा का अर्थ होता है अपनी बाड़ी को बेफ्ट करना है, ठीक है दोस्तों, चलिए, अब भासा की कुछ भी सेस्टाइं जान लेते, भासा की क्या भी सेस्टाइं होती है, ठीक है, पहला चीज, भासा हमेशा धुणी मए होता है, दुनिया में जितने भी देश हैं, दुनिया में जितने भी लोग हैं, सबका संप्रेशन का माध्यम भासा ही होता है ये अलग बात है कि भासा कई रूपों में है, उसका रूप बदल जाता है हम अपने भाव विचारों को अलग-अलग लीपियों में भासाओं में बदल देते हैं लेकिन बिना भासा के दूसरे से हम अपनी भाव विचारों को ब्यक्त नहीं कर सकते हैं तो भासा का सबसे पहला स्वालती है भासा ध्वानी मैं होगा ध्वानी मतलब होता है कुछ sound निकलेगा बीना ध्वानी मैं के भासा जो है कभी भी क्या होगा हम कह नहीं पाएंगे दूसरा ची भासा जो होता है भावों और विचारों को भाव एवं विचारों का आदान परदान करने का माध्यम होता है वो क्या होता है भासा का एक विसेस्ता होता है ठीक है अगला ची देखते हैं भासा प्रतिकात्मक होता है भासा प्रतिकात्मक बहुत इंपोर्टेंट है दोस्तों आप वीडियो में बने रहेंगे भासा प्रतिकात्मक होता है प्रतिक मतलब चिन दुनिया के जितनी भी भासा होंगी उनकी लीपी जो होगी प्रतिकात्मक होगी कुछ न कुछ प्रतीक होंगे चिन्न होंगे जैसे अभी हमारे हाँ यह को है अंग्रेजी में को ऐसे लिखते हैं हो सकता हो उर्दु में को ऐसे लिखते हो हो सकता हो मलयाला में या कंणर में कुछ उनकी लीपी में लिखा जाता हो तो भासा की एक quality है कि भासा क्या होगी बाबू प्रतिकातमक होगी चिन्हतमक होगी ठीक है इतनी वाब समझ में आ गई आगे वारते हैं कि भासा परिवर्टंग सील होता है यह देख़िए भासा परिवर्टं सील होता है अर्थात आज ये कोई भासा है और वो भासा जरूरी नहीं अकोई रहेगा वो भासा धीरे धीरे वो बदलता रहता है अर्थात जिस प्रकार से संस्कृत हमारी का सत्य प्राचीन भासा रही है, बैदिक सब बेटा की भासा रही है, फिर आगे चलके जो है कि धीरे धीरे पाली भासा आती है, प्राकृत भासा आती है, फिर आपका अप ब्रहंच आता है, फिर हिंदी आता है, फिर इसी प्रकार से भासा परिवार्तन सील होता है अर्थात मानली जी आज कोई सीमी छेत्र में बोली जाने वाली भासा है जब वो बोली बड़े ब्यापक असतर पे बोली जाने लगती है और जब उस बोली कर यानि उसको ग्रामर से संबन्द कर संबद्धित कर दिया जाता है आगला चीज भासा जो है वह अपने भागौलिक छेत्र में होती है, यानी हर भागौलिक छेत्र में भासा का रूप बदलता रहता है। अब पंजाब में जाएंगे, पंजाबी सुनेंगे, महराष्ट में जाएंगे, मराथी सुनेंगे, बिहार में जाएंगे, भोजपूरी सुनेंगे, मैथिली सुनेंगे, बहुत सारी भासाएं सुनेंगे, तो जैसा जैसा भागौली छेत्र होता है, वैसे भासा का भी रूप लुक्त बदलता रहता है भागोली छेत्रपेवी निर्वर कहता है तो यह भासा की कुछ क्या है विसेस ताय है अब भासा के कुछ भेद जान दीजिए एक भासा का भेद आप बहुत सुने होंगे बच्पन से पढ़े होंगे मौखिक भासा क्या पढ़े होंगे मौखिक भासा एक आप पढ़े होंगे बाबु मेरे लिखित भासा और एक मेरे बच्चा आप लोग पढ़े होंगे सांकेतिक भासा करेंगे सारे तो दो तीन के बच्चो का पढ़ा रहा है तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि गुर्कुल पॉइंट में हवा हवाई में पढ़ाई नहीं होगा भले कोई भी दर्सक जो देख रहा है बुरा लग रहा हो मैं माफी चाहता हूँ लेकिन मैं हवा हवाई में मैं इस चैनल पे कोई भी की वन लाइनर कोस्चेनेंस और लिखवा लिखवा के रट्टा मरवा देए यह ऐसा पढ़ाई यहां पे बिलकुल नहीं होगा यहां पे जो भी पढ़ाई होगा पूरी बेवास्थित विस्तरित अध्यन होगा यहां पे किसी भी एक्जाम में आपको कहीं से डाउटफुल न रहे ठीक है यहां देखिए भासा के मुख सिरूप से तीन भेज पाये जाते हैं मौखिक भासा, लिखिक भासा, सांकेतिक भासा अब आते हैं लिखित और मौखिक और सांकेतिक भासा को समझते हैं आप ये जानते हैं कि भासा जो है क्या है हमारे भावों और विचारों को व्यक्त करने का क्या है माद्यम है तो चलिए देखते हैं पहले जानते हैं मौखिक भासा जब हम अपने भावों को विचारों को एक दूसरे से बोल कर अथवा सुन कर जब हम अपने भाओं या विचारों का आदान परतान करते हैं, तो भासा कहलाता है मौखिक भासा, एक्जामपल के तौर पे, इस्कूल में आप छोटे से बड़े तक आप जब प्रेयर करने जाते हैं, तो तीन बच्चे ऐसे प्रातना करते हैं, उनका सुनके और इस्कूल के सारे बच्चे वो बोलते हैं, फिर ये बोलते हैं, यानि हम जब अपने मुह से बोलकर, कानों से सुनकर, अपने भाओं का विचारों का आदान परतान करते हैं, तो भासा क्या कहलाता है, मौखिक भासा कहलाता है, दूसरा दोस्तों मैंने लिखा है लिखित भासा, लिखित अर्थात blackboard पे example के तोर पे blackboard पे मैं लिख के आपको समझा रहा हूँ तो ये क्या कहलाएगा लिखित भासा के अंतरगत आएगा आगे पढ़ते हैं दोस्तों तीसरा मैं लिखा हूँ सांकेतिक भासा सांकेतिक भासा क्या होता है कि जब हम अपने भाव विचारों को नो तो लिख कर नो तो बोल कर बलकी संकेतों या इसारों के माध्यम से जब हम अपने भाव या विचारों को आदान परदान एक दूसरे से करते हैं तो वो भासा कहलाता है कौन सा भासा सांकेतिक भासा judgement के तोर पे traffic police को ले लेजिये, आप कहीं शहर में जाते हैं भीड़ ज्यादा हो जाता है तो traffic police ऐसे इसारा करता है है और दूसरे वाले line को ऐसे करता है जाने के लिए फिर फिर उनको इधर बूलता है अगर उब ना समझ पाईए तो मैं अपने हाथों के माध्यम से जो ऐसे कर रहा हूं तो यह क्या है सांकेतिक भासा है आप news पे भी देखे होंगे कि जो लोग क्या बोलते हैं कांग से सुन नहीं पाते हैं उनके लिए news पे एक आता है जो हास से ऐसे ऐसे करके समचार को बताता है इस आप देखे होंगे दूर दर्सन पे जाएंगे तो उस पे दिखाता है तो वो क्या क्या लाएगा सांकेतिक भासा के अंतरगत आएगा ठीक है दोस्तों अब आते हैं भासा के मून कुछ उद्देश से हैं भेद हैं मून उद्देश में क्या होगा बापू कि भासा में कोई न कोई क्या होगा ध्वनी होगा होगा और उन ध्वनीयों के मेल से कोई कोई वाण उठपन होगा ठीक है और उन वाणों से एक ब्यवस्थित रूप में रख दिया जाएगा तो वह वाणमाला हो जाएगा ठीक है और उन वाणमाला से वाणों से क्या बन जाता है मेल से शद्द बन जाता है और शद्दों के मेल से क्या बन जाता है मेरे वच्चों वाक्य बनता है और उन वाक्यों से क्या बन जाता है गर्द बनता है और फिर जब हम उसी गर्द्यान्स को ले तुक्छंद यती गती रस से समाहित कर देते हैं तो क्या बन जाता है एक चीजी याद रखिएगा कि यहां पे जो जितने भी मैं भासा के जो पार्ट दिया हूँ यानि एक दो तीन चार पांच है साथ यह कोई न कोई एक सार्थक होगा क्या होगा एक सार्थक होगा और दूसरा निरर्थक होगा जैसे अब इसी को ले लिजे इसके दो पार्ट होगे एक सार्थक और एक क्या होगा निरर्थक मैं निरर्थक को यहां से प्रदर्शित कर दे रहा हूँ सार्थक को यहां से प्रदर्शित कर दे रहा हूँ देखे ध्वन क्या होता है किसी भी भासा की सबसे छोटी इकाई होती है याद रखिएगा बहुत important पूछता है भासा की सबसे छोटी इकाई क्या है ध्वन है अरे मेरे भीया ध्वन निकलेगा तब ितो आप वर्ण बनाएंगे अच्छर बनाएंगे, वर्माला बनाएंगे, शब्द बनाएंगे, वाक बनाएंगे, गध्यांस बनाएंगे, पध्यांस बनाएंगे, अगर धोनी ही ना निकले, मैं धोनी नहीं निकालूंगा, तो आप क्या समझेंगे, तो किसी भी भासा कि सबसे छोटी इकाई क्या होती ह की का मा पा जा रहा है लेकिन मैं आप आपको बता दूँ कि इससे आसान समझाने का तरीका मेरे पास नहीं है मैं को बोला मैं लो बोला मैं ऐसे बोला तो वो धनी क्या हो जाएगी मेरे बच्चों निरर्थक हो जाएगी ठीक है इसी प्रकार से वण भी एक सार्थक होगा और एक निरर्थक होगा work मतलब मैंने यहाँ call लिखा है तो यह सार्थक है और अगर इसको मैंने क्या कर दिया इधर से लिख दिया तो यह क्या हो जाएगा नीरतख हो जाएगा इसी प्रकार से work माला भी एक सार्थक होगा एक नीरतख होगा जब वर्माला में का खा गा गा लेके ग्याओं तक आप लिख देते हैं सिस्टम से तो वर्माला हो जाता है यानि वणों के बेवस्थित समून से वर्माला बन जाता है लेकिन यहीं पे गा चा मा या र लिख देंगे तो वणों का करम उल्टा कर दिए तो यह क्या हो जाएग आप क्या समझ गया है कि hand pump की बात किया जा रहा है लेकिन यहाँ पे कह दिया जाए निरथक में लन तो लन का कोई अर्थी नहीं निकल रहा है तो निरथक हो जाएगा इसी प्रकार से sentence होते है sentence मिस होता है वाक के अब जैसे मान लिजे मैंने आप लिग दी जा मोहन घर जाता ह है असपश्ट हो गया बिल्कुल बात असपश्ट हो गया तो सार्थक वाक के है लेकिन यहीं मैं मोहन घर जाता है को लिग दू है जाता मोहन घर सब्द सब सही है लेकिन सब्दों का बैठाने का कर मुल्टा पल्टा आपने कर दिया तो निरथक हो जाएगा इसी प्रकार से गद्य का भी एक सार्थक होगा, यह निर्थक होगा, कि जब अपनी बात छोटे-छोटे सेंटेंस में बनाके, कहानी बनाके, कहानी का सुरू और रंत तक कितने बेवस्थित कर दीजिए, कि जो पढ़ रहा है या सुन रहा है उसको पूरी समझ में आ जाए, तो वो सार्थक ह जाएगा आज जब कोई गद्य लिखिये य्स पताच छले कि उसका फोर्ज इसका लिखा जा रहा है क्या बोला जा रहा है क्या समझा जा रहा है तो निरर्थक हो जाएगा इसी परकार से काव बे भी एक सार्थक होगा, एक निरर्थक होगा, अर्थात, जब कोई कवीता या गाना आप सुन रहे हैं, उसका लए, उसका तुक, छंद, यती, गती, सिष्टम से है, तो मजा आता है, लेकिन वही गाना आपका जो ले ना हो अलंकार ना हो रस ना हो कोई मजा ना आए तो वो क्या हो जाएगा निदर्थक पद्यान सो जाएगा यह कुछ भासा के अंग थे ठीक है अब दोस्तों चलते हैं अब हम आएंगे कि भासा का एक रूप होता है देखिए भासा पहले क्या होती है एक बोली होती है ठीक है तो जब बोली होती है तो बोली एक सीमित छेत्र में होती है जैसे हिंदी हमारा जो है राष्ट भासा है है क हिंदी पहले एक छोटी बोली रही होगी जो एक सीमित छेत्र में बोली जाती होगी फिर वो बोली जो है काफी लोग उसे लोगप्रिय हो जाता है वो बोली काफी प्रभावित हो जाते हैं और वो बोली काफी फैलाओ होने लगता है और वो बड़े छेत्र में बोले जाने ल लोग यानि हिंदी साहित के जो बिद्वान लोग हैं उसका ग्रामर बना देते हैं उस भासा को बेवस्थित ग्रामर पोजीशन बना देते हैं तो अब भासा कहला हो जाती है परिनिष्थित हो जाती है परिनिष्थित भासा कहलाती है क्या कहलाती है परिनिष्थित भासा कहल लोक्री हो जाता है चर्चा की द्रीष्टी से तो अब भासा क्या कहलाती है तो आज हुं दोग Pढ़ेंगे अपने राष्ठ भासा के लिए तो रास्ट भासा में आएंगे तो राश्ठ भासा में कुछ ऐसे चीजें हैं जैसे संबै धानी विकास हो गया तो उसके बादे में पढ़ेंगे ठीक है यहां बहुत important है दोस्तों इसको तो आप बिल्कुल छोड़ियेगा मत यहां से प्रश्ण बहुत इतना मैं trick दिया हुना कि आप जिंदगी में भूल नहीं सकते हैं प्रश्ण आजाएगा तो ठीक है तो वीडियो सुरू से लाश्ट तक बने रहीएगा अच्छा लग रहा हो तो लाइक का बटन दबा दिजे कमेंट बाक्स में लिखिए का आपको यह वीडियो कैसा लग रहा है देखिए भासा में आते हैं संब्धानी विकास में तो पूछ दे हमारा भासा संबंदी जितने भी चीज संबिधान में लिखे गए किस भाग में हैं सत्रे में हैं बहुत वेरी वेरी इंपोर्टेंट पूछ दे भासा से संबंदी आइटिकल्स या जो भी चीज हैं कहां पर हैं? भाग सत्रे में हैं. ठीक है? अब कहेगा भाग सत्रे में कितने आइटिकल्स हैं? भाग सत्रे में कितने आइटिकल्स हैं? देखिए भाग सत्रे में 343 से लेके 345 तक भासा का वड़न किया गया है. बहुत important है, very very important, note करिए, अनुख छेद 343 में कहा गया कि संग की राज भासा का वड़न है, तो हमारे संग मतलब केंडर, ठीक है, राज मतलब एक इस्टेट, तो संग मतलब होता है कि हमारे पूरे देश की राज भासा का वड़न है किस में, 343 में, और लिपी का वड़न है, यह कहा गया है कि हमारे देश की राश्ट भासा हिंदी होगी, और उसकी लिपी क्या होगी, देवनागरी होगी, मेरी बाद समझ रहा है, यानि हमारे देश की राश्ट भासा हिंदी होगी, और उसकी लिपी क्या होगी, देवनागरी होगी, तो याद रखेंगे, आप से प दूसरा पढ़ते हैं अनुछे 344 जो है राज भासा आयोग का गठन का वड़न है यानि देश का जो राज भासा है उसका एक आयोग बनाया गया है ठीक है तो उसका गठन है उसका प्रेसिदेंट जो अध्यक्ष होगा राष्ट पती होगा तिक है भासा आयोका अध्यक्ष कोण होता ये भी प्रश्ण पूछा जा सकता है तो राष्ट पती होगा आगे चलते हैं बाबू, एक प्रश्न यहां से भी पूछता है कि हिंदी साहित का प्रथम राजभासा आयोग कब गठत किया गया था, किसकी अध्यक्षता में किया गया था, यह भी प्रश्न बहुत इंपोर्टेंट है, 7 जून 1955 को बीजी खेर की अध्यक्षता में आयोग का गठत किया गया है, अब तीसरा अटिकल साते हैं, अनुछे 345, अनुछे 345 का था है, राज्यों की राजभासा का वड़न है, यहां तो संग है कि यानि देश का था न, अब यहां पे राज्यों की राजभासा का क्या है, वड़न है, यानि कि देश का राज्य भासा क्या होगा, राष्ट भासा हिंदी होगा, और राज्य का अब हमारे देश में कुल इतने राज्य हैं, तो हर राज्यों में हिंदी नहीं बोली जाती है ना, हिंदी तो एक बना दी गई एक संपूर भारत का है, लेकिन ऐसा नहीं है, हर जगे आप जाएंगे, इसलिए भारत को मलब सभी राज्यों में आप भूम लेंगे लगेगा, क वहाँ पे बोली भासा माराथी हो जाएगा, कलकत्ता जाएगे, बंगला हो जाएगा, वहाँ का खान पान रहन सैन, राजस्थान जाएगे, वहाँ का बोली भासा बदल जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे राज्जियों का क्या है, भासा का वड़न है, यह बहुत इंपोर्ट भासा क्या होगा हिंदी होगा इसलिए 14 सितंबर 1974 के बाद हम हिंदी दीवस के रूप में मनाते हैं प्रश्ण बहुत इंपर्टेंट है पूछता है कि हिंदी दीवस कब मनाया जाता है 14 सितंबर को पूछते तक कब लागू हुआ था इस भी वह लगू हुआ था ठीक है और यूपी में आ जाए तो यूपी की पहली भासा क्या है हिंदी है दूसरी भासा राजकी भासा क्या है उर्दू है कव आई थी 1989 में जोडा गया था ठीक है इतनी बास समझ में आ गई अब यहां थोड़ा सा आप आ जाए कि जब संभिध संभिधान बना था तो संभिधान की आठ्मी अनुसूची में 1950 में सिर्फ क्या था चाओदे भासाओं का उलेख था आठ्मी अनुसूची में कितनी भासाओं का उलेख था चोदे भासाओं का उलेक था, बाकी जो बाद में जोड़े गया हैं, यहीं से प्रश्ण देख लिजेगा, यह आपको बार बार इक जाम में, यहां से प्रश्ण आपको बार बार पूछे जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा इसको जानने से पहले यहां देख लिजे, कि 1950 इस भी म में जो चोदे भासाओं थी, वो कौन-कौन से थी, देखिए, बंगला था, मराथी था, उरिया था, पंजाबी था, हिंदी था, गुजराती था, उर्दू था, कन्नव था, मल्यारम था, संस्कृत था, तमिल था, असमिया था, तेलगू था, कस्मीरी था, यह कुल चोदे, काउंट कर लिए, एक, दो, ती, चार, पांच, छे, साथ, आक, नो, दस, ग्यारा, बारत, तेरा, चोदे, यह चोदे भासाओं, उनिस सब पचास तक, उनिस सब पचास में, हमारे जब संभिधान में, चोदे भासाओं को भारत में, उनको अथेंटिक किया गया था, कि यह मूल भासाओं हैं, ठीक है, लेकिन बाद में, बाइस भासाओं हो गई, अगर आप से पूछे, बरतमान में, संभिधान के आठनी अनुसुची में, कितनी भासाओं हैं, बाइस हैं बाबू, अगर पूछ ले, कि उनिस सब पचास में, भारत के संभिधान के आठनी तेरियेगा क्योंकि यहां महीने ट्रीक देया है और इस ट्रीक के साथ आप पढ़ेंगे देखिये पहले 14 था फिर एक जूटा फिर तीन जूटा फिर चार जूटा फिर एक कब जूटा पीक फिर चार गुल और वो कहां कहां बूले जाते हैं सब इतनी में ही आप समझ जाएंगे, कैसे, 14 तो पहले था, जो मैं आपको बता चुका हूँ, यहाँ देखिए, पहला, एक कीशवा संविधान संसोधन, देखिए वज़ें, एक कीशवा संविधान संसोधन, 1967 में एक भासा जोड़ा गया था, कौन सा, सिंधी, और यह सिंधी कहा बोला जाता था, पंजाब का जो सिंध प्रदेश था, वहाँ पे सिंधी भासा बोली जाती थी, मेरी बार समझ रहा है। एक भासा जोड़ा गया, एक कीशवा संविधान संसोधन, ठीक, फिर पिश्रामा, सोरी, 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 एक त्रामा संविधान संसुधान उननीस सो बानवे में जोड़ा गया कितनी भासाओं को तीन भासाओं को कौन-कौन इन तीनों को याद करने के लिए आप नमक याद कर लिजिए नमक नमक तो रोज साथ सद्धी में पढ़ता है खाने के पदार्थों में यहाँ देखें नमक से नौ से नेपाली मौ से मरीपूरी अको से कोंकडी ठीक है तो आप जाते हों नेपाली नेपाल में बोली जाती है मरीपुरी मरीपुर में बोली जाती है कोंकडी नहीं आप समझते होंगे कोंकडी भासा गोवा में बोली जाती है कैसे याद करेंगे नमक याद कर लेंगे तो नेपाली मरीपुरी और कोंकडी आपको याद हो जाएगा तो नेपाली देखिए नेपाल की जो भासा उसे भारती संभिधान में 1992 में भारत का क्या कर दिया गया है भासा को अथेंटिक कर दिया गया है नेपाली भासा को ठीक है और कॉंकडी गोवा में जो बोली जाती है अब देखिए जब 277 आप याद कर लिये हैं इनी को जोड़ दीजिए एक एक दो आदो और साथ नौ यानि बान बामा संभिधान संसोधन 2003 में हुआ था और इसका सुप्त मैंने आपको दे लिया बोडो मास बस बोडो मास याद कर लिजिए लाश्ट में जो हुआ है सब मैंने लिख दिया बोडो और सम में बोली जाती है डोंगरी जंभू कासमी में बोली जाती है मैथेली बिहार में बोली जाती है संथाली जारखंड में बोली जाती है तो हर आसां यहां से प्रश्ण बहुत ज्यादा बनते है मेरे बच्चों याद कर लिजिए रट तो ये गुर्पुल पॉइंट का हिंदी चाहित का पहला भाग था मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको जरूर अच्छा लगा होगा बीडियो लंबा ना बने इसके लिए मैं यही समाप्त करने जा रहा हूं इसके दो तीन चार पार्ट आएंगे मैं चाहता हूं तीनो चारो पार्ट आप देखें क्योंकि अंतिम पार्ट में हिंदी साहित से कम से कम मैं 100 कोश्चन का टेस्ट लूँगा जो आपके परिच्छा और कमेंट बाक्स में आप बताईए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा और लाइक का बटन दबाना बिल्कुल न भूलें दोस्तों को भी सेयर करना बिल्कुल न भूलें और अगर आपको यह नए अगर आप चैनल को देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब जरूर कर थैंक्यू दन्योर